नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है रोहिस शर्मा को सीमित ओवर प्रारूप का सबसे खतरनाक बल्लेबाज माना जाता है ये बात उन्होंने बुद्धवार को एक बार फिर साबित की चेन्ने सुपर किंग्स के खिलाफ आई पिल के 13 सत्र के उदगाटन मकाबले में रोहिस सस्ते में पविलियन लौट गए थे और इसकी कसर उन्होंने आबू धावी में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ जम कर पूरी की रोहित ने चोगन गेंदो पर 3 चोकों और 6 चकों की मदद से 80 रन बनाए जवाब में कोलकाता नाइट राइडर्स की टिम निर्धारित 20 ओर में 9 विकेट पर 146 रनों का स्कोर ही बना पाई और मैच 49 रनों से हार गई मैच के बाद रोहित ने कहा कि गर्मी और उमस के कारण UA में लंबी पादी खिलना आसान नहीं है रोहित ने कहा मैं अंत में थोड़ा ठक गया था और ये हमारे लिए एक सबक था कि एक सैट बलेबाज को अंत तक बलेबाजी करने की जरूरत है हमने इसे पहले देखा है और येही मैंने करने की कोशिश की है उन्होंने बलेबाजी के दौरान पुल शॉर्ट खेल कर छक्के लगाए मुंबई के कप्तान ने कहा कि उन्होंने इसकी काफी प्रैक्टिस की है टीम के प्रदर्शन से बहुत खुश हूँ उन्होंने हसते हुए का कि मेरे सबी शॉट काफी अच्छे थे गेंद बाजी की बात करते हुए उन्होंने का कि हम नहीं जानते थे कि IPL UAE में होगा इसलिए हमने वान खेड़े के मद्दे नजट तेज आकरमर्ट चुना था लेकिन गेंद यहां भी पहले 6 ओरों में सीम हो रही थी हम ट्रेंट बोल्ट और जेम्स पेस्टिंसन के साथ ज्यादा नहीं खेले हैं केके आर के कप्तान दिनेश कार्टिक ने कहा कि बहुत विशलेशन करने की जरूरत नहीं है खिलाडियों को पता है कि उन्हें कहां बहतर करने की आवश्यक्ता है पैट कमिंस और आयन बोर्गन का आज कुरिंटाइन समाप्त हुआ उनके लिए इस गर्मी में खिलना आसान नहीं था बहीं ट्रेंट बॉल्ट ने ये भी कहा कि वह इन परिस्तितियों में खेलने में सहज नहीं थे उन्होंने कहा मैं ये नहीं कहूंगा कि मैं इन गर्म परिस्तितियों में सहज हूँ मॉर्गन और रसेल के खिलाब गेंदबाजी करना एक बड़ी चुनाती है लेकिन आज जीत हासिल कर काफी अच्छा लगा मैं न्यूजी लेंड में गेंदबाजी कर रहा था और वहां सरदी है यही सबसे बड़ी चुनाती है लेकिन हर कोई क्रिकेट के लिए उत्साहित है तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही ऐसी और वीडियो इसके लिए सबस्क्राइब कीजे लेड नियर न्यूज को धर्निवाद इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेज करना ना भूले